The channel guys NTT cars में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और गाइस आज हम जा रहे हैं अपनी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कराने RTO. और इस रजिस्ट्रेशन में ख़ास बात यह है कि मैंने शोरूम से नहीं कराया रजिस्ट्रेशन, मैं खुद ही करूँगा और ख़ुद ही वहाँ जाके देखेंगे कि क्या क्या प्रक्रिया है, क्या क्या हमें करना पड़ता है और कौन कौन से फॉर्म है वो भरने पड़ते हैं। उसके लिए मैं आपको पूरी जानकारी दूँगा आज और कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट है हमें वहाँ पर जमा करने हैं और फ़ीस कितनी पड़ती है, सारी चीज़ों की जानकारी आपको मिलेगी आज के वीडियो में। तो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आज का वीडियो, क्योंकि रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड आपको सारी नॉलेज मिलेगी। और उत्तराखंड में हम रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं। मैं आपको सबसे पहले ये बता दूँ कि उत्तराखंड अल्मोड़ा RTO में जा रहा हूँ और अल्मोड़ा RTO में जाके हमें कितनी फ़ीस पड़ती है, किस गा, इस गाड़ी का एक्स शोरूम कितना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको अभी बताता हूँ अंदर चल के। और गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले जो है चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना और Ntt cars को इंस्टाग्राम में ज़रूर फॉलो कर लेना। कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए हमसे तो आप उसमें हमसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं RTO अल्मोड़ा। सो गाइज सबसे पहले जो है मैं आपको डॉक्यूमेंट की जानकारी दे देता हूँ कि डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या चाहिए होगा जब आप RTO जाएंगे अपनी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। तो सबसे पहले आपको टीआरसी चाहिए होगा अगर आपने गाड़ी कहीं और से ली है, जैसे कि मैंने हल्द्वानी से ली है तो मुझे रजिस्टर इसको कराना है अल्मोड़ा उत्तराखंड RTO में, तो मेरे पास जो है हल्द्वानी से टीआरसी कटी होनी चाहिए, वो टेम्प्रेरी रजिस्ट्रेशन मेरे पास है, ठीक है। उसके बाद जो अगला डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होगा आपका आधार कार्ड, ये तो कॉमन ही है, ठीक है। आधार कार्ड के बाद जो है आपको अगला डॉक्यूमेंट जो चाहिए होगा आपका इंश्योरेंस, ठीक है। इंश्योरेंस के बाद जो अगला डॉक्यूमेंट होगा वो होगा आपका पैन कार्ड, ठीक है। अभी बहुत से डॉक्यूमेंट हैं, मैं लाइन बारी से आपको बताते जाता हूँ, ठीक है। पैन कार्ड के बाद जो है आपको चाहिए फॉर्म ट्वेंटी, फॉर्म बीस आपको भरना होगा, ठीक है। फॉर्म बीस ये सब आपका डीलर आपको करके देगा। और फॉर्म बीस आपके बाद जो है आपको चाहिए होगा, फॉर्म बीस जब आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो है ये है फॉर्म ट्वेंटी वन, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये है फॉर्म ट्वेंटी वन, ठीक है। और ये है फिर आपके पास चाहिए आपको सेल सर्टिफिकेट, जिसमें कि गाड़ी का एक शोरूम और ये सारी चीज़ें सारी चीज़ें मेंशन होंगी, ठीक है। कितने की है क्या है पूरी डिटेल गाड़ी की इसमें आएगी, क्लियर। फिर आपको चाहिए फॉर्म बाईस, ठीक है। फॉर्म बाईस में जो है बाकी डिटेल गाड़ी की जितनी भी है यहाँ पर को कि इसका इमिशन नॉर्म्स क्या है, ठीक है, ignition engine, compression ignition engine values और ये सारी चीज़ें इसमें व्हीकल की हैं इसमें, क्लियर। और मतलब गाड़ी से रिलेटेड कुल मिला के डिटेल्स ही हैं सब में। उसके बाद जो है आपको चाहिए अपनी गाड़ी का बिल, गाड़ी का बिल जो कि प्रॉपर होगा आपके शोरूम के द्वारा, ठीक है। तो गाड़ी के बिल के बाद जो है अगला चीज़ आपको चाहिए फास्टैग, ठीक है। ये फास्टैग होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसके बिना भी आपकी गाड़ी रजिस्टर नहीं होती। इसके बाद वहाँ की प्रक्रिया क्या होगी, वहाँ की प्रोसेस क्या होगी, वो हम वहीं चल के आपको बताएंगे। तो चलिए चलते हैं अल्मोड़ा RTO, वहाँ मिलता हूँ आपसे सीधे। पहुँच गए हैं अल्मोड़ा RTO और अल्मोड़ा RTO में बहुत भीड़ दिख रही है मुझे तो, ऊपर गाड़ी लगती भी नहीं लगती, देखते हैं।
नहीं तो यहीं पर लगा के जाना पड़ेगा, जहाँ पर लगी हैं गाड़ियाँ लाइन से। बस यहीं पर लगा देते हैं और यहाँ पर लगा के आगे चलते हैं ऊपर को। सो गाइज़ आ गए हम काउंटर पे और काउंटर पे आके देखिए एक फ़ाइल मैंने बना ली है यहाँ पर पूरी और इस फाइल में मैंने अपने कागज़ लगा लिए हैं पूरे के पूरे और ये सारे कागज़ जो है मैं अब जमा कर दूंगा, गाड़ी चढ़ाऊंगा, एक रिसिप्ट लूँगा और उसके बाद इसकी फ़ीस जमा करने जाएंगे। तो चलिए कागज़ देते हैं इधर। सर ये गाड़ी चढ़ानी थी नहीं, इधर होगी ना जमा, आ जाओ चलो। तो गाइस कागज़ों का हमें अप्रूवल मिल चुका है और अप्रूवल के बाद मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर इतना पैसा हमें अब जमा करना है, एक लाख सात हज़ार सात सौ पचानबे। सो गाइस फॉर्म नंबर बीस पे जो है मैंने चेसिस ट्रेस कर लिया है और ट्रेस कुछ इस तरीके से कराया। देखिए ये जो पेंसिल से यहाँ पर को नीचे पे करा है, बिल्कुल साफ आना चाहिए। तो पेंसिल घिसी है और बोनट के अंदर इसमें था यहाँ पर साइड में चेसिस नंबर, तो वो ट्रेस कर लिया है। अब ये ट्रेस भी हो गया, अब इसका इंस्पेक्शन कराना है, उसके बाद जो है फीस जमा होगी। तो चलिए चलते हैं। सो गाइस फीस जमा करने से पहले एक प्रक्रिया से हमें और गुजरना पड़ेगा जो कि है इंस्पेक्शन की, ताकि गाड़ी पहले पास हो जाए उसके बाद जो है फ़ीस जमा हो। तो यहाँ पर को जो है इंस्पेक्शन में सबसे पहले चेचिस नंबर मिलाया जाएगा जो कि मैंने फॉर्म पे ट्रेस करा था, और गाड़ी का चेचिस नंबर को उससे मैच करा जाएगा। तभी मेरे जो कागज़ हैं वहाँ पर सबमिट होंगे कि गाड़ी पे बिल्कुल सही चेचिस नंबर है, यही गाड़ी है जो आई है रजिस्ट्रेशन के लिए। और भी चीज़ें चेक होंगी जो कि आर आई करेंगे और उसके बाद जो है आगे की प्रक्रिया होगी। तो पहले गाड़ी पास कराते हैं, फिर आपसे मिलते हैं आगे। इंस्पेक्शन हो गया, ओके। अब फीस जमा करने की बारी है। तो फीस जमा अंदर होगी, इसलिए मैं दिखा नहीं सकता हूँ क्योंकि किसी भी सरकारी कार्यालय के अंदर हम शूट नहीं कर सकते हैं। बाहर तो हम अपनी अपना ब्लॉग बना रहे हैं तो वो बात अलग है, ठीक है। तो चलते हैं अंदर, फीस जमा करता हूँ और उसके बाद आपसे मिलता हूँ। सो गाइस पेमेंट हो चुका है, रसीद मैंने कटा ली है और एक लाख सात हज़ार आठ सौ रुपये की रसीद जो है कट चुकी है हमारी। अब जो है हम जा रहे हैं नंबर बुक करने, और नंबर होता है ऑनलाइन बुक। तो क्योंकि इस बार थोड़ा सा अपने मन पसंदीदा नंबर ले रहा हूँ मैं, तो मैं जा रहा हूँ पप्पू भाई के साइबर कैफ़े में, वहाँ से नंबर बुक करता हूँ। उसके बाद ये फाइल वहाँ जमा कर दूँगा, तो जो नंबर मुझे चाहिए वो भी आ जाएगा और अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, मतलब ninety percent, ninety nine percent complete हो चुका है। तो मुझे नंबर चाहिए अपना, तो वो बुक करना है, इसलिए वहाँ जा रहे हैं। चलो। सो भैया अपना नंबर भी जो है वो भी अब बुक हो चुका है और बहुत भारी नंबर नहीं कर रहा है, अमीरों वाला नहीं कर रहा है, बट अपना फेवरेट करा है। तो अपना फेवरेट नंबर जो है वो अब आपको देखने को मिलेगा अपनी नई गाड़ी में, और वो जब आएगा तभी दिखाऊंगा, अभी नहीं दिखाऊंगा। इसमें लिखा हुआ है एक पेज में यहाँ पर को, और नंबर भी अब जो है हमने बुक कर लिया। तो ये सारी प्रोसेस आपको समझ में आ रही होगी आई होप. अभी लास्ट में मैं कंक्लूड भी करूँगा सारी की सारी प्रोसेस, तो आपको और समझ में आ जाएगा। अब ये फाइल मैं जमा कर दूंगा और वहाँ से अपनी रसीद लेके वापस घर को। तो अभी जमा करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं, फिर आपको सारी बातें एक बार और रिवाइज़ करा देता हूँ अच्छे से। चलिए। सो गाइज लास्ट में जो है हम अपने कागज़ जमा कर देंगे और एच एस आर पी ले लेंगे, जो कि नंबर प्लेट की रिसिप्ट होती है, और उसको दे देंगे शोरूम पे। जब हमारी नंबर प्लेट लग जाएगी तो हम वो रसीद लेके आएंगे और यहाँ से अपनी आरसी कलेक्ट कर लेंगे और हमारा रजिस्ट्रेशन फाइनल हो जाएगा। सो गाइज अब RTO से हम बाहर निकल गए हैं और लास्ट में हमारे पास बस एक रसीद बची है, ये वाली, जो ये प्रूफ करती है कि भैया हमने जो है ये ये पैसा यहाँ पर को जमा कर दिया है। और बाकी मैसेजेस आए होंगे फ़ोन पे, अभी मैंने देखे नहीं है, वो बात अलग है, बट ये सारी चीज़ें जो है हो चुकी हैं। और मुश्किल से मुझे एक घंटा लगा हुआ है इन सारी चीज़ों में, मतलब टाइम तो लगता ही है, थोड़ा गाड़ी भी चेक करानी है, फिर चेचिस नंबर भी ट्रेस करना है, सारी चीज़ें हैं। तो प्रक्रिया को एक बार दोहरा लेते हैं, क्या है प्रक्रिया, ठीक है। देखिए प्रक्रिया में सबसे पहले आपके कागज़ पूरे होने चाहिए, आपका पैन कार्ड, आपका आधार कार्ड, आपके फ़ोटो, आपकी जितने भी सारे कागज़ हैं, जो भी फॉर्म मैंने आपको स्टार्टिंग में बताए थे, वो सारे कागज़ आप पूरे कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद उसको एक फ़ाइल में रख लीजिए। फाइल में रखने के बाद आप जाइए जहाँ पर कोई इसका रजिस्ट्रेशन होगा, सबसे पहले RTO में, वहाँ पर आप मैंने इसका रजिस्ट्रेशन कराया। वहाँ से जो है मुझे एक फ़ीस की रसीद मिली कि इतनी फ़ीस आपको जमा करनी है। उसके बाद मैं जो है इस गाड़ी का इंस्पेक्शन के लिए गया, इंस्पेक्शन कराया, गाड़ी को ओके करा लिया। आरआई साहब जो भी थे वहाँ पर को, उनके द्वारा गाड़ी ओके हो गई, क्योंकि नई गाड़ी निकली हुई है, उन्होंने पूरा इंस्पेक्शन करा और इंस्पेक्शन करने के बाद उन्होंने चेचिस नंबर मिलाया, उसके बाद उन्होंने गाड़ी ओके कर दी। उसके बाद जो है मैं गया फ़ीस जमा करने, वहाँ पर को मैंने इसकी फ़ीस जमा कर दी और मुझे रसीद मिल गई, ये वाली जो मिली है। उसके बाद जो है मेरे को नंबर चाहिए था तो मैंने उसको जमा नहीं करा, पहले मैंने अपना नंबर बुक कर लिया ऑनलाइन और उसकी फ़ीस भी जमा कर दी, जो अपना पसंदीदा नंबर है उसका हमने फ़ीस जमा करी वहाँ पर और हमें वो नंबर भी मिल गया। उसके बाद वो नंबर लेने के बाद हम जो है वो फाइल जमा कराए RTO में, जहाँ पर मैंने रजिस्ट्रेशन कराया था उसके बगल वाले काउंटर पे। अब ये कौन से काउंटर हैं, क्या है, ये हर RTO में अलग अलग होंगे नंबर उनके, तो आप पूछ सकते हैं वहाँ पर जाके और आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। अल्टीमेटली मेरा भी हो चुका है रजिस्ट्रेशन, और तो और मुझे नंबर भी पता चल गया है कि मेरी गाड़ी का नंबर क्या है। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। एम परिवहन में ये अपडेट हो जाएगी, लेकिन आरसी अभी आगे का प्रक्रिया भी है। आरसी जो है वो लगेगी नंबर प्लेट आने के बाद, नंबर प्लेट आएगी शोरूम में, उसके बाद मुझे यहाँ से आरसी मिल जाएगी। तब तक मैं एम परिवहन से काम चलाऊंगा। एम परिवहन में मेरी आरसी अपडेट हो जाएगी आज शाम या कल तक, कल शाम तक जब भी वो करें। तो गाइस ये थी रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रक्रिया। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। देखिए इतनी इन्फॉर्मेटिव बातें मैं आपके लिए सब लेते आऊँगा आने वाले टाइम पे भी, तो चैनल से जुड़े रहिए। और बहुत बहुत thank you NTT cars family के मेंबर्स होने के नाते जो है आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep blessed, bye bye.